आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
इस प्रश्न में हमसे कहता है कि निम्न चित्र में प्रदर्शित x-t ग्राफ क्या व्यक्त करता है। तो सबसे पहले हम ये बात जानते हैं कि x-t ग्राफ का जो ढाल होगा यहाँ वो होगा x बटे टी, यानी कि इसे हम कह सकते हैं कि ये वेग होगा। x-t ग्राफ का वेग जो होगा उसका x-t ग्राफ का जो ढाल होगा वह वेग बताएगा। तो हम देखें तो यहाँ टी वन टाइम है। अब पहला ऑप्शन कहता है कि यह नियत वेग से चल रही है, लेकिन हम यहाँ देखें तो तो ये नियत वेग से नहीं चल रही है, क्योंकि शुरू में इसका वेग है और उसके बाद इसका ढाल जीरो हो गया है। यहाँ पे इसका ढाल जीरो है, जीरो ढाल, और यहाँ इसका ढाल है, तो हम कह सकते हैं कि यह नियत वेग से नहीं चल रही है। पिंड का वेग सतत रूप से परिवर्तनशील है। सतत रूप से यह परिवर्तनशील नहीं है इसका पिंड का वेग, क्योंकि इसका ढाल बदल रहा है। तत्क्षणिक वेग, यह तत्क्षणिक वेग नहीं बता रही है। अगर किसी एक पार्टिकुलर dt बहुत छोटे समय पर अगर बताया जाए तब यह तात्क्षणिक वेग होगा, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी, तो ये भी नहीं है। अब पिंड समय टी वन तक नियत वेग से चलती है तथा पश्चात में रुक जाती है। तो टी वन तक हम देखें तो इसका ढाल बराबर है, सेम है, एक नियत है, ढाल नियत है, इसका मतलब कि इसके, इसका वेग जो है वह भी नियत है। अब इसके बाद टी वन के बाद हम देखें तो ढाल जीरो हो जा रही है, यानी कि वेग जीरो हो गई, इसका मतलब है कि पिंड रुक गया, यानी ऑप्शन डी सही है। पिंड समय टी वन तक नियत वेग से चलती है तथा पश्चात में रुक जाती है।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।